तो ये क्विक वीडियो मैं बना रहा हूँ सबके लिए। मैं सोच रहा हूँ कि कुछ सेगमेंट्स में बनाऊंगा, तो ये क्विक वीडियो है आपके लिए। यहाँ पे जब आप बिजनेस, कोई भी बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो किस मानसिकता को लेके आपको बिजनेस शुरू करना पड़ेगा। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान में रखें कि आपका जो पैशन है, जो चीज़ आप करना चाहते हैं, ये आपका रेल का पटरी जैसा दो लाइन जैसे होता है, ये आपका एक रेल का पटरी है और यहाँ पे नीचे जो है दूसरा जो पटरी है वो आपका वेल्थ है, मतलब पैसा है, मतलब कस्टमर है। तो आपका जो पैशन है, जो भी आप करना चाहते हैं, जो भी चीज़ आप प्रोवाइड कर सकते हैं, maybe it can be photography, it can be anything. अगर आप लॉन्ड्री का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, खाना बनाना आपको अच्छा लगता है, कपड़े बनाना आपको, टेलरिंग अच्छा लगता है, तो बहुत सारे जो भी आपका पैशन है, जो भी आपका आप करना चाहते हो, उसको आप अपना बिजनेस बनाना चाहते हो, उसको आप अपना लाइवलीहुड बनाना चाहते हो, तो आपका ऑब्जेक्टिव ये है कि ये जो ऊपर का पटरी है और जो नीचे का जो पटरी है, दोनों को मैं किस तरीके से इंटरसेक्ट कर पाऊँ, यानी आपका जो ट्रेन है वो कैसे क्रैश होगा, कैसे डीरेल होगा। लिटरली आपको <laughs> थोड़ा सा आपको समझ में आ गया होगा। जहाँ पे आप देखेंगे आप कोई वैल्यू क्रिएट कर रहे हैं, आपके पास कोई वैल्यूएबल पोटेंशियल है, आप जिस तरीके से लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं, वो अगर लोगों का जो प्रॉब्लम है जहाँ पे लोग पैसा देने के लिए राजी है, उस जगह पे जहाँ पे आपका इंटरसेक्ट होगा वही है आपका स्वीट स्पॉट। अगर आप फोटोग्राफी में बहुत अच्छे हैं और सोचिए कि स्मॉल बिजनेस ओनर्स हैं, उनको अच्छा फोटोग्राफर चाहिए किफ़ायती दाम में, तो आपको प्रॉब्लम, आपको आपका आपका जो स्किल है आपको पता है और जो लोगों का जो प्रॉब्लम वो आपको पता है, आपको वो इंटरसेक्शन पॉइंट ढूंढना पड़ेगा और वहीं पे आपका जो कहते हैं स्वीट स्पॉट आपका निकलेगा। और वहीं से आप देखोगे स्वीट स्पॉट ढूंढने में थोड़ा सा समय लगता है, मुझे भी टाइम लगा था, सबको टाइम लगता है, क्योंकि उसको सिर्फ आपको एक बार ढूंढना है, ठीक है। उसको ऐसा नहीं कि एक बार, मतलब ऐसा नहीं कि बार बार आपको ढूंढना पड़ेगा, you just have to find it once. उसी जगह पे देखोगे कि आपका कस्टमर आपके पास आएगा और आप भी उसके पास पहुंच पाओगे। You need to reach at the sweet spot. तो इसी तरीके से आपको वेल्थ क्रिएशन करना है। आप बिजनेस, कोई भी बिजनेस करो, कुछ भी करो, डजंट रियली मैटर, पर अगर आपने ये स्वीट स्पॉट नहीं ढूंढा, आप हमेशा स्ट्रगल करते रहोगे। आपको हमेशा लगेगा कि अरे भाई आ जा आ जा, आपको लगेगा पास में है बट बहुत दूर है। ट्रेन, ट्रेन का जो पटरी होता है वो हमेशा कॉन्स्टेंटली सेम डिस्टेंस ही रहता है दोनों के बीच में। वो लगता है कि पास में ही है पर बहुत दूर होता है। मीलों, हज़ारों, करोड़ों मील चले जाएंगे फिर भी एक दूसरे के साथ वो मिल नहीं पाते हैं। कारण यही है क्योंकि वो इंटरसेक्शन नहीं हो रहा है। जहाँ पे इंटरसेक्शन होगा वहीं पे वेल्थ क्रिएशन होगा, वहीं पे वेल्थ क्रिएशन होगा जहाँ, और उसी जगह पे आप सक्सेसफुल बन पाएंगे। तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखें। And this is how you can uh, create a successful business. It can be any successful relationship as well. तो ये चीज़ आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। और ये एक नया सेगमेंट मैं सोच रहा हूँ कि ट्राई करूंगा, छोटा छोटा फिलोसॉफिकल चीज़ है जो स्टार्टअप रिलेटेड भी है, बिजनेस रिलेटेड भी है, जो आपको मदद करेगा थोड़ा सा Clarity लाने में, अपने बिजनेस को शुरू करने में।